Hello students, good afternoon everyone. बच्चा लोग क्या हाल सबका? एकदम टकाटक। A very very good afternoon to all the dear students. बच्चा लोग आज फाइनल लेक्चर अपना इस चैप्टर का। लेट्स वेट, कुछ बच्चे अपने ज्वाइन हो जाएंगे जब तक सब लोग निकालेंगे और अल्कोहल phenols रिवाइज करेंगे। आज phenols का रिएक्शन करना है और ईथर कंप्लीट करना है, राइट। आज सेशन वाइंड अप करेंगे, चैप्टर कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं मंडे से। आई होप सबको चैप्टर समझ में आ गया अच्छे से, सबने पढ़ाई भी कर लिया अच्छे से। Good afternoon, good afternoon everyone, very good afternoon guys. कसं काय? नमस्ते बेटा, नमस्ते। पाँच मिनट रुक जाएंगे, पाँच मिनट से शुरू कर देता हूँ। पाँच मिनट तक ज्वाइन हो जाने दो अपने सारे फ्रेंड्स को भी। आप लोग भी फटाफट शेयर कर दो अपने दोस्तों को। मैं एकदम बढ़िया हूँ बेटा, आप लोग कैसे हो? खूब छान। हाँ, लाइफस्टाइल गेमिंग मैं ही हूँ बेटा, मैं शौर्य ही हूँ। All good guys, all good, all well. आप लोग कैसे हो? बारिश वारिश में भीगे कि नहीं? सिंग मिलता रहेगा ना, सिंग तो ले आओ।
लोग रहते हैं ना, तो घूम जाओ।
चलिए तो शैल वी स्टार्ट गाइस? फटाफट जरा थम्स अप भेज दो जल्दी से। सर दिखाओ, यस सर, ऐसा थम्स अप दिखना चाहिए, यस सर। आज फिनॉल से शुरू करना है, अल्कोहल वाइंड अप किया था, लास्ट टॉपिक किया था ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल।
कैसन बा, ठीक बा। अब थोड़ा बहुत भोजपुरी भी सीखे हैं। चलिए, तो without wasting much more time guys, जो बच्चे आ गए उनका फिर से वेलकम गाइस। जैसे कि आप जानते हो गाइस, लास्ट लेक्चर में मैंने अल्कोहल कंप्लीट कर दिया था, मैंने अल्कोहल पढ़ा दिया था, बराबर। आज के सेशन में हम लोग क्या करने वाले बच्चा लोग, phenols. सबसे पहला ब्रोमिनेशन ऑफ phenols. चलिए फिनॉल दो रिंग बनाएंगे। अब बच्चा लोग मेरी बातों को अच्छे से सुनने का, समझने का और ध्यान देने का जो मैं बोल रहा हूं बेटा, रिंग हम लोग हमेशा इसके अंदर दो बनाते हैं। चलो बताओ बच्चा लोग क्यों दो बनाते हैं। आप लोग को वैसे भी मैंने हेलोजन डेरिवेटिव में अराइल हैलाइड पढ़ाया था और उस समय मैंने ये बात आपको ऑलरेडी बता दी थी कि हम लोग रिंग दो बार लेते हैं। क्यों लेते हैं गाइस दो बार? What is the reason to take the ring two times guys? Very good Atharva. OP, OP तो बहुत अच्छा लगता है मेरे को सुन के। यस गाइस, बिकॉज गाइस एक रिंग जो होती है ना वो ऑर्थो के लिए होती है और एक रिंग जो होती है वो पैरा के लिए होती है। अपना जो कंपाउंड है ना ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, तो हम लोग जो कंपाउंड ले रहे हैं ना वो हम लोग दो बार ले रहे हैं रिंग के लिए, और इसमें हम लोग रिएजेंट लेते हैं carbon disulphide catalyst, sorry, in the presence of two molecules of Br2। This is phenol, उसके अंदर हमने डाल दिया टू बी आर टू। अच्छा, अब दो रिंग ले लो फिनॉल का, शुरू में जैसा बोला था वैसा, एक के ऑर्थो पोजीशन से एच निकाल, एक के पैरा से एच निकाल। बॉन्ड बनाना है तो एच तो निकालना पड़ेगा, तो एक के ऑर्थो से एच निकाल दिया, एक के पैरा से एच निकाल दिया, कितने एच हो गए? दो एच हो गए। कितने एच हो गए? दो एच। दो एच को ये दो बी आर दिया, तो टू एच और टू बी आर साथ में मिल गया, तो अपने को क्या बना दिया? टू एच बी आर बना दिया। तो पहले अपना टू एच बी आर बन गया। फिर से एक बार ध्यान से सुन मेरी बात, मैंने फिनॉल लिया कितनी बार? दो बार। कितनी दा? दो दा। कितनी बार? दो बार। दो बार इसलिए लिया क्योंकि एक मैं ऑर्थो के लिए बना रहा हूँ, एक पैरा के लिए बना रहा हूँ। मेरी दो रिंग बनती है, एक ऑर्थो पोजीशन की रिंग बनती है, एक पैरा पोजीशन की रिंग बनती है। उसमें मैंने क्या डाल दिया? दो बार ब्रोमीन डाल दिया, बी आर टू डाल दिया। कितनी बार? दो बार। कितनी बार? दो बार, बराबर। अब बी आर टू मतलब मेरे पास टोटल चार बी आर हो गए, two molecules of B R two मतलब टू टू ज़ा फोर।
अब मैंने क्या किया, रिंग दो बार बनाया, एक के ऑर्थो से एच निकाला, एक के पैरा से एच निकाला, दो एच मिले, दो एच को दो बी आर दिया, क्या बना two H B R, two H B R बन के बाहर चला गया। अब चार में से दो बी आर गए, दो बाकी, एक बी आर यहाँ अटैच कर देंगे, एक बी आर यहाँ अटैच कर देंगे, ये बन जाएगा ओ ब्रोमोफिनॉल और दूसरा बन जाएगा पी ब्रोमोफिनॉल। मतलब एक ऑर्थो प्रोडक्ट बन गया अपना और एक पैरा प्रोडक्ट बन गया अपना, एक ओ ब्रोमोफिनॉल दूसरा पी ब्रोमोफिनॉल, पहला रिएक्शन। अब ये अगर ये सेम रिएक्शन है ना बच्चा लोग, मैं ब्रोमीन वाटर के साथ करूं तो अब आप रिंग एक ही बार लोगे लेकिन बी आर तीन बार लोगे, मतलब ये रिंग अभी एक ही बार बनेगी, दो बार नहीं बनेगी, रिंग एक ही बार बनेगी, रिएक्टिविटी चेंज हो गया उसका। ऑर्थो पैरा ऑर्थो, तीनों पोजीशन उसका निकाल लेना, तीन पोजीशन ऑर्थो पैरा ऑर्थो, तीन एच हो गए, तीन एच को तीन बी आर दिया तो तीन एच और तीन बी आर बन के क्या बन गया बच्चा लोग, थ्री एच बी आर. बचा कितना, तीन और, एक बी आर यहां लगा दिया, एक यहां लगा दिया, एक यहां लगा दिया, प्रोडक्ट क्या हो गया, two comma four comma six tri bromophenol. तो बेटा ये बड़ी इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छी चीज है कि जब तू कार्बन डाइसल्फाइड लेता है रिएजेंट पे, सी एस टू लेता है रिएजेंट पे, तो रिंग दो बार बनती है, एक ऑर्थो के लिए एक पैरा के लिए। लेकिन जब तू ब्रोमीन वाटर के प्रेजेंस में रिएक्शन करता है तो एक ही रिंग के तीनों पोजीशन ऑक्यूपाई करते। अब बुक के अंदर दो नहीं लिखा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप ना लिखो, लिखने का बैलेंस होना चाहिए आपका रिंग बराबर है, तो दो लिखोगे तो ज्यादा अच्छा है। बुक में नहीं लिखा है तो बुक वाले भूल गए होंगे। क्लियर गाइस? चलो जिन बच्चों को ये समझ में आ गया फटाफट हाथ उठा लो, हात वरती करा लवकर। कसं काय, खूप छान। कन्सेप्ट क्लिअर झाला का नाही आपलं, समजलं का नाही आपल्याला? चलिए नेक्स्ट, इसके बाद आता है बच्चा लोग सेकंड, जिसका नाम है नाइट्रेशन ऑफ फिनॉल। सबसे पहले हमने क्या कर लिया, ब्रोमिनेशन। ब्रोमिनेशन में ब्रोमीन यूज होता है, नाइट्रेशन में हम यूज करते हैं nitric acid, also called as H N O three.
अब चलो बच्चा लोग, एक सिंपल सा सवाल, एक सिंपल सा क्वेश्चन। HNO3 को आप लोग इस रिएक्शन में किस फॉर्म में लिखोगे? How will you write HNO3 reagent in this question? फटाफट आंसर करा, थांबलो मी। Very good, excellent. OHNO2, yes guys, हम लोग क्या लिखेंगे ना बेटा, OHNO2। चलो फिर से शुरू करता हूं। रिंग हम लोग लेंगे दो बार, कौन सा रिंग है? फिनॉल। क्या करेंगे इसमें? दो HNO3 डालेंगे और HNO3 को हम कैसा तोड़ेंगे? OH डैश NO2, पता है ना? यस, आता है अपने को। अच्छा लिया, ये वाला डाइल्यूटेड है जो सल्फ अभी फिलहाल HNO3 मैं ले रहा हूं ना बेटा, ये डाइल्यूटेड है। डाइल्यूटेड का मतलब क्या होता है कि मतलब उसके अंदर हमने बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन कम कर दिया है। अब फिर से दो मॉलिक्यूल फिनॉल के, दो रिंग ले लिया हमने फिनॉल का, OH OH, एक से यहां से H निकालेंगे, एक यहां से H निकालेंगे। कितना H हो गया? दो H हो गया। कितना H हो गया बच्चा लोग? दो H, दो H और ये दो OH, एक H, एक H और एक OH जब मिलता है तो एक वाटर बनाता है। अब दो H और दो OH है तो अपने को क्या मिलेगा गाइस? टू एच टू ओ। तो चल टू एच टू ओ तो मिल गया, दो मॉलिक्यूल ऑफ वाटर। अब OH गया, बचा क्या मेरे पास? NO2 बचा। अब NO2 को तुरंत लगा दो अपने कंपाउंड में, एक NO2 यहां लगाया बच्चा लोग, एक NO2 यहां लगाया, इसको बोलते हैं O नाइट्रोफिनॉल और इसको बोलते हैं P नाइट्रोफिनॉल। तो बेटा इसमें भी अपने को दो प्रोडक्ट मिल गए, एक ऑर्थो वाला प्रोडक्ट मिल गया, एक पैरा वाला प्रोडक्ट मिल गया। सिंपल रिएक्शन, मस्का रिएक्शन, एकदम कंसेप्ट क्लियर, सिंपल, बरोबर का। चला आता सिमिलरली अगर मैं सेम रिएक्शन को फिनॉल वाले को HNO3 ले रहा हूं तीन बार, लेकिन कौन सा कॉन्सेंट्रेटेड, ऊपर क्या लिया था डाइल्यूट, अब क्या ले रहा हूं कॉन्सेंट्रेटेड। ऊपर कितनी बार लिया था दो बार, इधर कितनी बार ले रहा हूं तीन बार, फर्क है ना। ऊपर दो बार लिया, इधर तीन बार लिया। बच्चे समझ गए होंगे सर तीन बार क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हम एक दो तीन, तीनों पोजीशन से निकालूंगा। क्या निकालूंगा? एच, तीन एच उधर से निकाला, इसको कैसे लिखते हैं? O H N O two, तीन एच और तीन ओ एच, क्या बना? थ्री एच टू ओ। क्या बना रहे बच्चा लोग? थ्री एच टू ओ। क्या बचा? एन ओ टू बचा। एक एन ओ टू यहां पर, एक एन ओ टू नीचे, एक एन ओ टू बाजू में। एन ओ टू को नाइट्रो बोलते हैं। कंपाउंड का नाम two comma four comma six tri nitrophenol, also called as picric acid. ये जो नाम है ना बच्चा लोग, ये नाम बहुत अच्छे से ध्यान में रखने का, दिमाग में रखने का, दौड़ाने का, ये नाम को भूलने का नहीं। This is called as picric acid. Is this clear guys? दो रिएक्शन हो गए, पहला ब्रोमिनेशन हो गया, दूसरा नाइट्रेशन हो गया। जिन बच्चों को दोनों समझ गया फटाफट हाथ ऊपर करिए जल्दी से, fast. Thank you Prithviraj, thank you बेटा। बेटा एग्जाम में कुछ नहीं करना है आपको, खाली आप रिएक्शन प्रैक्टिस करो। अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे अच्छे से तो टेंशन नहीं रहेगा, क्योंकि खुद ही से ही कर पाओगे। चलिए, तो पहला ब्रोमिनेशन खत्म कर लिया, उसके बाद नाइट्रेशन खत्म कर लिया। अब चलता हूं तीसरे वाले पे, जिसका नाम है गाइस सल्फोनेशन। चलो बच्चा लोग ये बताओ कि सल्फोनेशन में क्या यूज करोगे? जिस तरह से नाइट्रेशन में H N O three use किया नाइट्रिक एसिड, उसी तरह सल्फोनेशन में H two S O four use करेंगे, जिसको बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड। और सल्फ्यूरिक एसिड भी नाइट्रेशन में जैसे एच एन ओ थ्री को तोड़कर लिखते हैं ना, यहां पर भी उसको तोड़कर ही लिखने का। लेकिन बेटा यहां पे ना एक फर्क है, एक डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है मालूम है बच्चा लोग? कि ये टेम्परेचर पे बदलता है। इसका मतलब क्या, ये समझ मेरे पास फिनॉल है और मैं इसमें डाल रहा हूं सल्फ्यूरिक एसिड H two S O four, जिसको मैं लिखता हूं O H dash S O three H. ध्यान से आप, नाइट्रिक एसिड में O H N O two लिखते हैं, इसमें O H S O three H लिखते हैं। पता होना चाहिए, याद करने का, दिमाग में डालने का, भूलने का नहीं। टेम्परेचर यहां पे रहेगा 298 केल्विन म्हणजे पंचवीस डिग्री सेल्सियस। हे टेम्परेचर आपल्याला विसरायचं नाही, ये आप भूल नहीं सकते, क्योंकि इसी के ऊपर आपका पूरा गेम है। क्योंकि इसका मतलब क्या, जब तू ये रिएक्शन इस टेम्परेचर पे करता है तो तुझे एक ही प्रोडक्ट मिलता है, ऑर्थो वाला।
यहां से H निकाला, यहां से OH पकड़ा, H और OH साथ में मिला तो क्या मिल गया मेरा बच्चा? H2O। क्या बन गया बोल? H2O। क्या बन गया फिर से बोल? H2O। क्या बचा? SO3H। SO3H को इधर रिंग पे लगा, जब बेंजीन रिंग SO3H पे लग जाता है ना तो हम उस कंपाउंड को बोलते हैं बेंजीन सल्फोनिक एसिड। अब क्वेश्चन नंबर 2 आया दिमाग में दौड़ाने का, आंसर देने का। बेटा जब तेरे पास OH और SO3H साथ में है, सुनना मेरा क्वेश्चन और आंसर करने का, ठीक है बच्चा लोग। जब OH और SO3H अगर साथ में है तो बड़ा ग्रुप कौन सा है, SO3H है या OH है? Yes IIT JEE, you are right, very good बेटा। Atharva, Naveen, Shubham Paul, very good. SO3H, SO3H बड़ा होने के कारण इसको आप प्रीफिक्स लिखोगे और ये प्रीफिक्स में बनता है हाइड्रोक्सी, तो इसका नाम होता है 2 hydroxy benzene sulphonic acid. Similarly अगर ये सेम रिएक्शन H2SO4 के साथ OHSO3H स्प्लिट करके अगर मैं करता हूं 373 केल्विन पे, पहले वाला कितने पे किया? पहले वाला हम लोग ने किया 298 केल्विन पे, अब कितने पे हो रहा है? 373 केल्विन पे। फर्क क्या? ऊपर ऑर्थो मिला था ना, अब पैरा मिलेगा। यहां से H निकाला, यहां से OH को पकड़ा, H और OH ने साथ में क्या बनाया? H2O बनाया। क्या बचा? SO3H बचा। SO3H लगा दे यहां पे, P hydroxy benzene sulphonic acid. This is the correct answer. तो एक प्रोडक्ट ऑर्थो मिलता है, एक प्रोडक्ट पैरा मिलता है, दोनों भी उतने ही इंपॉर्टेंट, दोनों टेम्परेचर जोन्ड प्रोडक्ट है बेटा। टेम्परेचर जोन का मतलब दोनों टेम्परेचर से बने हुए प्रोडक्ट है। इतना सबको समझ में आ गया गाइस? थम्स अप करिए। नोट्स मिल जाएगा बेटा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज लेक्चर के बाद मिलने वाला है, तो बने रहो साथ साथ में अपने। क्रिस्टल क्लियर ज्यादा सब बोला।
सिद्धि ऑर्थो और पैरा प्रोडक्ट इसलिए मिलते हैं बेटा क्योंकि ये जो ग्रुप है ना OH, इसको ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग नेचर है। हर एक ग्रुप का अलग एक नेचर होता है based on the electron withdrawing and electron releasing group. तो ये जो OH ग्रुप है ये ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, तो ये प्रोडक्ट हमेशा कहाँ बनाएगा, ऑर्थो और पैरा पे ही बनाएगा, ठीक है। समझ लो। अजून कोणाला काही डाऊट, काही विचारायचं आहे? Thank you Atharva. ऊपर वाले में ऑर्थो लिख सकते हो, टू भी लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम। नेक्स्ट, जो बच्चे बोल रहे थे सर इंपॉर्टेंट दो, उनके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, रीमर टीमन रिएक्शन। जितने बच्चे मेरे लेक्चर में सब सुन लो, ये रिएक्शन अपने लिए बाप है बाप, बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत। वैसे तो मैंने पहले ही बोला है नेम रिएक्शन अपने को बहुत जम के करने का, और ये एक नेम रिएक्शन ही है। तो सबसे पहले कर क्या रहा हूं, देख ध्यान से सुन मेरी बात अच्छे से। फिनॉल लेने का, फिनॉल में दो चीज ऐड करने का, एक NaOH ऐड करने का, एक क्लोरोफॉर्म ऐड करने का, NaOH और क्लोरोफॉर्म। अब यहां से OH, यहां से H, देखते जाओ, सुनते जाओ, समझते जाओ, कोई डाउट रहेगा तो पूछते जाओ, ठीक है। H और OH मिल गया, H2O बन गया। क्या बचा? ONA बचा, ONA ऊपर जा रहा है, ठीक है, ONA ऊपर लग गया। अच्छा, इसका भी तो कुछ काम होगा, ये थोड़ी फोटो खिंचाने आया उधर, इसको भी कुछ करना पड़ेगा। अच्छा, वो बोलेगा ठीक है तूने किया ना, मैं भी करता हूँ। क्या करेगा, इधर से बॉन्ड बना, अच्छा बॉन्ड बन गया, बॉन्ड से H निकाला, एक H लिया, एक O, एक Cl लिया, एक H और एक Cl ने क्या बनाया, HCl बनाया। Cl गया ना, Cl2 बचा है, मतलब CHCl2 बचा है, तो इधर जोड़ दे CHCl2। स्टेप नंबर वन कॉम्प्लेक्स, पहला स्टेप, दो स्टेप में होने वाला है, ये पहला हुआ है। जो बोल रहा हूं सुनते जा, देखते जा, स्क्रीन पे समझ जाएगा। सबसे पहले यहां से OH निकाला, यहां से H पकड़ा, H और OH साथ में मिलेगा तो क्या बनेगा, H2, H2 बार। अब क्या किया, यहां से बॉन्ड किया, इधर से H निकाला, Cl को लिया, H और Cl साथ में क्या बनाया, HCl बनाया, बचा हुआ C, H C H C L two ऊपर। स्टेप नंबर वन डन। अब ये अपने पास है, इसमें एच टू डाल दे। ध्यान से सुना मेरी बात, चैन से सुना है तो जाग जाओ। दो एच और दो सी एल क्या बना? टू एच सी एल। क्या बचा? ओ, सी एच के पास जाने दे। एक सी एच था, तुमने ओ लगा दिया, अल्डिहाइड ग्रुप हो गया। लास्ट स्टेप, एच प्लस डाल, ये वाले एन ए को एच से रिप्लेस कर, प्रोडक्ट क्या बना? ऊपर आ गया ओ एच, बाजू में आ गया C H O, two hydroxy benzaldehyde, final product. पूरा रिएक्शन फिर एक बार करूंगा, गौर से नजर जमाए रखना और देखते रहना। क्या हुआ? इधर से OH गया, इधर से H गया, H और OH ने क्या बनाया? H2O बनाया। इधर से H बॉन्ड बनाया, इधर से Cl लिया, H और Cl ने क्या बनाया? HCl बनाया। बचा क्या? CHCl2 रिंग पे लगाया, स्टेप नंबर वन। अब क्या करेंगे? वाटर डालेंगे, H2O। इधर का दो H और इधर का दो Cl, दो H और दो Cl मिलेगा तो क्या बनेगा? टू एच सी एल, दो एच सी एल बाहर गया। CH तो था ना, ऑक्सीजन को ऊपर लिया, CHO, CHO जुड़ा। अब क्या हुआ? ONA था, Na को H से रिप्लेस किया, प्रोडक्ट बन गया टू हाइड्रोक्सी बेंजाल्डिहाइड, जिसको एक और नाम है गाइस सेलिकाल्डिहाइड, सेलिकाल्डिहाइड भी बोलते हैं इसको। A very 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 important name reaction. क्या ये सबको क्लियर है बच्चा लोग? मस्का कंसेप्ट समजलं का नाही सांगा, लवकर सांगायचं, फटाफट बताइए समझ में आया कि नहीं आया। सूर्य का काम ले, डोंट वरी बेटा, सब हो जाएगा, टेंशन मत लो। I will repeat in one shot, don't worry. Good Ajinkya Jadhav, good. Sanjay Raut, thank you बेटा। चला एकदा परत बघूया।
डोंट वरी, रिएक्शन थोड़ा सा बड़ा है, हार्ड नहीं है रे बेटा, कंसेप्ट समझने का, दिमाग में बैठेगा ना कंसेप्ट तो बिल्कुल टेंशन नहीं आएगा, समझा गया? चल देख मेरी बात अच्छे से। सबसे पहले फिनॉल लिया, फिनॉल में NaOH डाल दिया। सुनना सब लोग, यहाँ से OH लिया, OH क्या लिया, OH, इधर से क्या लिया, H, H और OH मिलता है ना तो H2O बनाता है, H2O बन गया, ये बाहर आ गया। फिर क्या हो गया, इधर से बॉन्ड निकाला, बॉन्ड से अपने को क्या मिलता है, H, इधर से उठाया एक Cl को, H और Cl मिल गया, क्या बन गया, HCl। अच्छा एक Cl उठाया ना, दो तो बाकी है, CHCl2 बाकी है, पूरा का पूरा जोड़ दे, जोड़ दिया। अब पानी डाल दे उसमें, पानी वाटर बहुत है, बारिश रोज हो रहा है। दो H दो Cl, दो H और दो Cl साथ में मिलेगा, क्या बनेगा, टू HCl। ऑक्सीजन बचा, CH के साथ जोड़, CHO, क्या मिलेगा, CHO, क्या मिलेगा, CHO। CHO कौन सा ग्रुप होता है, अल्डिहाइड होता है। अब H डालने का, H क्या करेगा, Na को H रिप्लेस मारेगा, ये वाला ऊपर आएगा, Na बोलेगा चल bye bye tata. By product book में नहीं दिया है, मतलब मत लिखो, कोई जरूरत नहीं लिखने का। ये प्रोडक्ट रेडी हो गया। इस प्रोडक्ट को बोलते हैं गाइस सलाइकल्डिहाइड। This product is called as salicylaldehyde या फिर it is also called as 2-hydroxybenzaldehyde। चलिए अब इसी के समान अपना दूसरा रिएक्शन है जिसका नाम है कोल्बेज रिएक्शन। पहला रिएक्शन तो हमने खत्म किया, पहले रिएक्शन का नाम था रीमर टीमन। अब पढ़ेंगे कोल्बेज रिएक्शन। कोनबे नहीं बे, कोल्बे। कुछ बच्चे बोल रहे सर कौन बे, कौन बे नहीं कोल्बे। चलिए देखते हैं, फिर से शुरू करने का फिनॉल से। ध्यान से देखा बेटा, ये भी देख, इधर भी तीन सितारा मारा है, छह स्टार दे दिया मैंने आपको, तीन पहले तीन अभी, समझ गया ना? जो इंपॉर्टेंट है उस पर लगता है सितारा, थ्री स्टार होता है ना पुलिस वाले पे, ये भी थ्री स्टार है, कम नहीं उससे। फिनॉल, इसमें क्या डाल दिया हमने, स्टेप नंबर वन में सबसे पहले NaOH डाल देते हैं अलॉन्ग विद कार्बन डाइऑक्साइड। सुनने का, देखने का, समझने का अच्छे से, उसके बाद आंसर करने का, फर्क क्या देखते रहना। NaOH है ना, NaOH, यहां से OH निकालेंगे, यहां से H निकालेंगे। H और OH अगर साथ में मिल जाएगा तो अपने को H2O दे देगा, डेफिनेटली यस, H2O बन गया। क्या बचा? ONA बचा, ONA को ऊपर ले लिया हर बार की तरह, ONA ऊपर चला आया। अब आप सोच रहे होंगे सर ये CO2 का क्या करूं, कार्बन डाइऑक्साइड। कुछ मत कर रहे बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड मतलब CO2 ना, COO, इधर बॉन्ड निकालोगे H मिलेगा तो मतलब वो क्या बन जाएगा COOH। दिमाग लगाने का दिमाग, देख फिर से COO carbon dioxide, bond इधर बना रहा हूं इधर, तो इधर से H निकला तो COO के साथ जुड़ गया, क्या बन गया COOH। Step number one, step number one संपला। चल अब step number two, ONA COOH, वही चीज किया जो लास्ट टाइम किया, H प्लस को ला, Na को बाहर, H को अंदर, OH ऊपर चला आया, बाजू में आ गया COOH, इसका नाम टू हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड। चलो इसको एक और नाम है मेरा बच्चा, ये इसको प्रोडक्ट को एक और नाम है, क्या आप में से कोई बता सकता है क्या नाम आएगा इसका? बहुत बढ़िया गाइस, धमाल एकदम। Also called as salicylic acid. जब अल्डिहाइड ग्रुप लगता है तो हम उसको बोलते हैं सैलिसाइलिक एल्डिहाइड, जब एसिड लगता है तो हम उसको बोलते हैं salicylic acid. Thank you Raj. तो बेटा ये दोनों रिएक्शन जो मैंने अभी पढ़ा है, चाहे वो रीमर टीमन हो चाहे वो कोलबेस हो, दोनों रिएक्शन को बहुत बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना, बिकॉज ये एग्जाम में आने का चांसेस बहुत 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 ज्यादा। क्या दोनों रिएक्शन मेरे बच्चे को समझ में आ गए क्या? पक्का एवरीवन, सबको समझ आ गया? हैंड रेज कर दो, आ गया है तो। ओके आरुषि यहाँ ध्यान दे दो।
Don't worry, be happy, खुश रहिए, टेंशन मत लीजिए। टेंशन लेने का नहीं, टेंशन देने का, मेरे को नहीं रहे, पढ़ाई को देने का, पढ़ाई। चल नेक्स्ट, अब नेक्स्ट ऑक्सीडेशन ऑफ फिनॉल। फिनॉल इसका ऑक्सीडेशन करेंगे, मतलब इसमें ऑक्सीजन डालेंगे यूजिंग के एम एन ओ फोर और K two C R two O seven along with H two S O four. अब फिर से मेरी बात को सुनने का, समझने का, ध्यान देने का, गौर करने का, क्या बोल रहा हूं मैं, ये जो फिनॉल है ना, फिनॉल जब ये ऑक्सीडेशन करता है तो ये कंपाउंड बनाता है। अब ये कंपाउंड अपने को याद करने का बेटा कुछ ऐसा, इस कंपाउंड को बोलते हैं benzoquinone. Kindly make sure that आपको ये नाम याद रहना चाहिए, कीटोन ग्रुप से ये कीटोन दिख रहा है, डाई, डायोन है ये, डायोन को क्यूनोन्स बोलते हैं, जो कि एक पिंक कलर का कंपाउंड है। अब कल के लेक्चर में मैंने आपको एक चीज बताया था कि फिनॉल बहुत डेंजरस है। फिनॉल को ना हाथ वाथ पे गिर गया ना बाबा बाबा वाट लग जाती है। अभी भी घाव है देखो, बहुत जगह गिरा है मेरे को तो। तो होता ऐसा है कि फिनॉल को ना हम लोग बचा के रखते हैं। अच्छा, अपने आप से तो बचाते हैं, इसको ऑक्सीजन से भी बचाते हैं। ऑक्सीजन जो होता है ना, air, light, the reason is ये जैसे ही ऑक्सीजन से मिलता है ना, ये खुद ही रिएक्ट करता है अपने आप को। मतलब अगर आपके लैब में फिनॉल रहेगा, डेफिनेटली रहेगा, अगर टीचर ने आपको दिखाया और अगर आपको लैब में वो मिला तो आप लोगों को ये दिखेगा कि फिनॉल है ना, कुछ समय बाद बहुत क्रिस्टल वाइट होता है, क्रिस्टल होता है इसके क्रिस्टल, ये वाइट होता है एकदम ट्रांसपेरेंट। उसको अगर आपने छोड़ दिया एक ऐसे डब्बे में रख के ओपन एयर में, तो कुछ टाइम बाद वो खुद ही पिंक बन जाएगा अपने ही आप, आपको कुछ नहीं करना है, वो खुद ही धमाल हो जाता है एकदम। तो उस चीज को हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन। और जब वो ऑक्सीडेशन करता है तो वो एक कंपाउंड बनाता है जिसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है, और इस कंपाउंड को हम बोलते हैं बेंजोक्विनोन। यस साहिल पवार, ये रिंग बनाना जरूरी है बेटा। Yes Atharva, definitely, thank you Raj. Sahil physical properties दिया है बेटा आप लोगों को, लास्ट टाइम बोला था मैंने, आप लोग करोगे वो यूजेस और फिजिकल प्रॉपर्टीज में देता हूं करने को आपको। नेक्स्ट अब हम करेंगे रिडक्शन। सबसे पहले रिएक्शन जो कर रहा हूं मैं वो है कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन।
एकदम सिंपल कंसेप्ट, चिंदी कंसेप्ट, मस्का क्लियर हो जाएगा इसमें तो आपको सब समझिए। फिनॉल है, इसमें हम डालते हैं तीन molecule of hydrogen in the presence of nickel. कौन निकल, कोई मत निकलो रे, सब इधर ही रहो। निकलने का क्यों, पढ़ने का ना अच्छे से। अब इसको ना समझाने के लिए मैं आपको ना एक नीचे दूसरा भी दिखाता हूँ। बेंजीन कुछ ऐसा होता है, ये फिनॉल है, ठीक है। आप बोल रहे होंगे सर क्यों ऐसा लिख रहे हो, बताता हूँ समझाने के लिए, समझने का। थ्री एच टू मतलब छह हाइड्रोजन, हर कार्बन को एक हाइड्रोजन लगा दे, एक दो तीन चार पांच छह, सबको लगा दे हाइड्रोजन। जब सबको लगा दूंगा तो ये बन जाएगा सी ओ एच, इधर एक एच आ गया, सी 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 सी। सबके पास एक एक एच ऑलरेडी होता है, पहले बेंजीन में मैं भूल गया था लगाना, ये सबके पास एक एक तो होता ही है, इसके पास नहीं होता क्योंकि ओ एच रिप्लेस हो गया। अब एक एक और बढ़ाया तो सब में दो दो ले लिया, मतलब सब C H two C H two बन गए। अब एक बड़ा चेंज, बदलाव क्या है मालूम है क्या? बीच में बॉन्ड निकल गया, बॉन्ड तो चला गया, डबल बॉन्ड है ही नहीं, क्यों? क्योंकि बॉन्ड बड़ा है ना आपने। तो ये सेम चीज को जब आप यहां रिप्रेजेंट करते हो तो आपको ऐसा खुला हुआ चेन नहीं दिखाना है, डरने का नहीं इससे। आपको क्या करना है, सारे बॉन्ड हटा देने हैं और प्रोडक्ट में खाली ऊपर OH दिखना चाहिए। मतलब हर एक जगह पे आपने एक एक हाइड्रोजन डाल दिया और एक एक हाइड्रोजन डालने की वजह से वो बॉन्ड निकल गया। अब ये फिनोल था, मुझे बता मेरा बच्चा इस प्रोडक्ट का नाम क्या आएगा, what will be the product of this? क्या मिल रहा है आपको प्रोडक्ट, बताओ जरा फटाफट नाम। What is the product of the reaction जो दिया है आपके सामने? Amarendra Mishra, Naveen, Sneha, Dharamdeep, Dhammadeep, sorry, good, Prithviraj, good. आप सभी के answer exactly exactly hundred percent right है कि इस कंपाउंड का नाम है मेरा बच्चा लोग cyclohexanol. This is called as catalytic hydrogenation. IIT JEE बेटा हेक्सेन नहीं हेक्सेनॉल। चलिए अब फिनॉल का लास्ट रिएक्शन, फिर इधर पे चलेंगे, रिडक्शन ऑफ फिनॉल।
समझो हमने फिनॉल लिया, इसमें जिंक डाल दे, zinc Z N, zinc dust होता है बेसिकली। जिंक डस्ट का मतलब कुछ नहीं, जिंक के जो पावर पाउडर के फॉर्म होते हैं ना, उसको हम जिंक डस्ट बोलते हैं। यहाँ से ऑक्सीजन, यहाँ से जिंक, जिंक और ऑक्सीजन मिलता है तो बन जाता है जिंक ऑक्साइड। एच बच गया, रिंग के अंदर चला जाएगा और कंपाउंड बना देगा benzene. This is called as reduction, one of the easiest reaction of your syllabus. कुछ नहीं करना है, इधर से Zn लेना है, इधर से O लेना है, Zn और O मिल गया तो क्या बन गया, जिंक ऑक्साइड। बचा क्या, H, H को अंदर जाने दे, रिंग के अंदर बन गया बेंजीन। तो बेटा this end the phenol topic, phenol खत्म हो जाता है यहाँ पे। I hope everyone have understood this much. क्या से अभी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को इतना समझ आया है? अगर आ गया तो फटाफट थम्स अप मारिए जल्दी से। Just chill guys, don't worry, exam बहुत इजी जाएगा, टेंशन मत लो, डर के कभी नहीं पढ़ने का, पढ़ोगे तो डर कभी नहीं लगेगा, एक चीज याद रखना। चलिए, सो वेरी गुड गाइस। बेटा यहां पर हमारे दो टॉपिक खत्म हो जाते हैं, एक Alcohols और एक phenols. Thank you Sahil. अब हम शुरू करने जा रहे हैं तीसरा, that is ethers, और वो आज हम लोग खत्म ही कर देंगे, मतलब उसका रिएक्शन भी और उसका रिएक्शंस भी, प्रिपरेशन भी और रिएक्शन भी, तो टेंशन नहीं रहेगा, एकदम इजीली हो जाएगा सब। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग method of preparation of ether. सबसे पहला मेथड है उसमें डिहाइड्रेशन ऑफ Alcohols. अल्कोहल का डिहाइड्रेशन है ना, आपने अभी पढ़ा था कुछ टाइम पहले ही, मतलब जब मैंने रिएक्शन पढ़ा थे तब बताऊंगा क्या फर्क है दोनों में। ध्यान से देख जो मैं बोल रहा हूँ, जो सुना रहा हूँ। Let us take C two H five O H, ethyl alcohol, इसमें दूसरा मॉलिक्यूल फिर से डाल दे इथाइल अल्कोहल का। The temperature should be at 413 kelvin. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये, इसलिए इसको डाल देता हूं हरा। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, बताऊंगा बाद में क्यों। अब क्या होगा, यहां से OH को पकड़ेंगे, यहां से H को पकड़ेंगे, H और OH, H और OH मिला, क्या बना H2O। क्या बचा C two H five O C two H five, di ethyl ether. Now what if the temperature goes above 443 Kelvin, आपको ईस्टर ईथर नहीं मिलेगा, इंस्टेड आपको अल्कीन मिलेगा। यहां पे आपको इथीन मिल जाता। मैंने एक रिएक्शन कराया था अल्फा और बीटा वाला, मेरे लास्ट लेक्चर को अगर आप देखोगे, वीडियोस को देखोगे तो आपको दिखेगा, जिसमें मैंने आपको एक चीज समझाई थी कि जब आप किसी अल्कोहल का, चलो एक बार कर देता हूं आप लोगों के लिए, C H three C H two O H, याद है, इसको अल्फा बोला था, इसको बीटा बोला था। क्या बोला था सर ने, अल्फा से ओ एच, बीटा से एच। तो ये रिएक्शन में आपको मिलता है C H two double bond C H two. कब होता है? जब टेम्परेचर 443 पे पहुंच जाता है। तो टेम्परेचर संभालना जरूरी है मेरा बच्चा लोग, टेम्परेचर रोके रखना कितने पे, 413 पे, तब जाके तेरे को क्या मिलेगा, ईथर। अगर तूने टेम्परेचर को नहीं रोका और वो टेम्परेचर पहुंच गया अगर 443 या उससे ऊपर, तो तुमको अल्कल ईथर नहीं मिलता, तुमको अल्कीन मिलता है। ठीक बा। चलिए सेकेंड, विलियमसन सिंथेसिस, ये आप लोगों ने हेलोजन डेरिवेटिव ऑफ अल्केन में पढ़ा है, ऐसा कोई बोल नहीं सकता मैंने नहीं पढ़ा क्योंकि मैंने ही पढ़ाया उसको, सबने पढ़ा है पक्का। चलो देखते हैं, C two H five O N A, this is called as sodium ethoxide. इसमें डाल देंगे sodium, sorry bromo alkane, bromoethane या फिर अल्काइल ब्रोमाइड, जो बोलना आपको, this is ethyl bromide in the presence of सूखा ईथर, मतलब ड्राई ईथर।
आता काय करायचं? एन ए आणि बी आर ला एकत्र घ्यायचं. इधर से एन ए को पकड़ा, इधर से बी आर को पकड़ा, एन ए और बी आर साथ में मिल गया तो क्या बन गया बच्चा लोग? एन ए बी आर बन गया। मेरे बात क्या बचा? सी टू एच फाइव इधर बचा, बीच में वो बचा, बाजू में सी टू एच फाइव बचा। मतलब काय आपल्याला भेटणार आहे सी टू एच फाइव ओ आणि सी टू एच फाइव. काय झालं हे? इथॉक्सी इथेन झालं. आलं आपलं उत्तर इथॉक्सी इथेन. अब आप लोगों के लिए एक सिंपल सा रिएक्शन, चलो देखते हैं हमारे बच्चों को मिलता है क्या। Give me the product for this. चलो एक रिएक्शन लिखकर छोड़ा आपके लिए, देखिए उसका आंसर आपको आता है क्या? यस और no, check it out. Waiting for your answers guys. Aslam Pathan hi बेटा, वेरी गुड गाइस। यहां से एन ले लिया, यहां से बी आर लिया। This is nothing but methoxy benzene. एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा गाइस, इसका दूसरा नाम क्या है? हंड्रेड परसेंट आपको आना चाहिए, हंड्रेड परसेंट। फाइव हंड्रेड होगा तो भी बोल सकता था। वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चा लोग, क्या बात है, मजा आ गया आंसर देख के। अथर्व गुड, बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहे हो बेटा। अक्षय पाटिल चांगलं है। आई I T J double E, नाम से ही तेरे तो जे डबल ई क्लियर हो रहा है। This compound is also called as anisole.
तो बेटा अपने को ईथर के प्रिपरेशन में दो ही मेथड है, ईथर के अपने दो ही मेथड है, एक तो मैंने पहला बता दिया, दूसरा विलियमसन। बाकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जैसे कि मैं हर बार बोलता हूं, उसमें कंसेप्ट बिल्ड करने ऐसा कुछ है नहीं, और हम लोग concept batch पढ़ रहे हैं, तो उसके अंदर से आपको सिर्फ रीड करना है सोल्यूबिलिटी क्या है, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट क्या है, स्ट्रक्चर पोलर है नॉन पोलर है, वो सब चीज थियरी बेसिस पे जाता है। ये मतलब नहीं हुआ कि सर पढ़ना ही नहीं है, ऑप्शन में डाल दे क्या, नहीं रे बेटा, मैं हर बार बोलता हूं, बार बार बोलता हूं, फिर से बोलता हूं, रिएक्शंस इंपॉर्टेंट जरूर है, इसका मतलब ये नहीं थियरी इंपॉर्टेंट नहीं है, थियरी के साथ रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। क्लियर गाइस? तो फिर चल रहे रिएक्शन पे, दोनों रिएक्शन सबको समझ आ गए। फटाफट एक बार थम्स अप दिखाइए, दहाड़ती हुई तालियां दिखाइए, तालियां बज रही है कि नहीं बज रही देखो बच्चे लोग, तालियां बज रही है कि नहीं देखो जरा, तालियां बजती है क्या? सुवर्णा बेटा आपने तो मच्छी भेज दिया, मच्छी खाने का नहीं अभी टाइम, बाबा असं काय नाही, जेवण नाही झालं अजून आप। इसके बाद सिद्धांत थर्मोडायनामिक्स लेंगे होपफुली। क्या बात है, थैंक यू बच्चा लोग, इतना राउंड ऑफ अप्लॉज किया आप लोगों ने मेरे लिए, very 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 thank you to everyone, मजा आ गया, मंडल आभारी है तुमचं। चलिए तो अब चलते हैं बेटा रिएक्शंस ऑफ ईथर पे। सबसे पहला रिएक्शन है एक्शन ऑफ ऑक्सीजन, जिसको हम बोलते हैं फॉर्मेशन ऑफ परऑक्साइड। इसको पेरोक्साइड बोलो, परऑक्साइड बोलो, जो बोलना है बोलो, लेकिन बोलो कुछ तो भी बोलो। चलो शुरू करते हैं, ध्यान से देखने का। C H three C H two O C H two C H three, this is called as diethyl ether. इसमें ऑक्सीजन डाल दे बेटा, ऑक्सीजन। अब मैं जो बोल रहा हूं, जो बता रहा हूं, जो कर रहा हूं, उसको देखने का। इसको, इसको, इसको हाथ ही मत लगा, कुछ मत करो उसको। मतलब ये सी एच थ्री वैसे का वैसा, बीच में ओ वैसे का वैसा, बाजू का C H two C H three वैसे का वैसा, मतलब जो खेलना है वो इसी के साथ खेलना है। अब इधर क्या है अपने पास, सी, पहले सी लिख दे, सी के साथ दो एच है ना, एक एच इधर लिखने का, एक एच ऊपर लिखने का। अब आप बोलोगे सर ऊपर क्यों लिखा, क्योंकि अभी क्या करेंगे, जो दो ऑक्सीजन थे ना वो दोनों बीच में डालेंगे, तो एक आ गया यहाँ पे, एक आ गया यहाँ पे, ये बन गया अपना प्रोडक्ट। कुछ नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, कुछ नया नहीं हुआ है। क्या हुआ है, कितने हाइड्रोजन, दो, देख दो है, कितने ऑक्सीजन? दो, दोनों डाल दिए। इस कंपाउंड को बोलते हैं पेरोक्साइड ऑफ ईथर। This compound is called as peroxide of ether. Peroxide बोलो चाहे पेरोक्साइड बोलो, कुछ भी नहीं है, खाली धमाल है। रिएक्शन आफत है, आफत एकदम मस्त है, बवाल हो रहा है रिएक्शन, समझो। समझ में आया क्या बच्चे लोग? पक्का? श्योर, हंड्रेड परसेंट गाइस। चलिए शाबाश, क्या बात है, हमारे बच्चे बहुत बढ़िया, पढ़ाई के मामले में कोई पीछे नहीं हटेगा। पढ़ना है तो आगे बढ़ना है, पढ़ेंगे नहीं तो आगे कैसे बढ़ेंगे। Reaction number two, hydrolysis, C H three O C two H five, ethyl methyl ether. इसमें डालेंगे पानी, पानी बन जाए water in the presence of sulphuric acid. ध्यान दे, समझ, अच्छे से बात कर, जो बोल रहा हूँ वो समझ, जो बता रहा हूँ वो सीख। इतने पार्ट को एच दिया, सी टू एच फाइव के साथ ओ, तो बन गया C two H five O H. इधर क्या बचा? सी एच थ्री, इधर क्या बचा? ओ एच, मतलब सी एच थ्री ओ एच। तो दोनों अल्कोहल ही बने। आप बोलोगे सर दोनों बिल्कुल बनने तो ना, अल्कोहल बना तो उससे क्या लेना देना है। ये बन गया मेरा इथाइल अल्कोहल और ये बन गया मेरा मिथाइल अल्कोहल। चलो एक क्वेश्चन आपके लिए, ऑल ऑफ यू तैयार रहना, आंसर देना। C two H five O C six H five, अगर मैं इसका हाइड्रोलिसिस करूंगा तो क्या मिलेगा मुझे product? Come on guys, fast, give me the answer, waiting for your answer, you have only two minutes. हो जाएगा अजय, टेंशन मत ले, टेंशन की कोनो बात नहीं है। राजू गुड, कॉपी पेस्ट करने का नहीं, दिमाग चलाने का। दिमाग कॉपी पेस्ट नहीं होता है, फिर एग्जाम में खाली जीरो मार्क्स पेस्ट होता है। चलो इधर देखो रे बच्चा लोग, ये एक हो गया सी सिक्स एच फाइव के साथ ओ एच, प्लस ये सी टू एच फाइव के साथ दूसरा ओ एच, तो एक बन गया अपना बच्चा लोग फिनॉल, सी सिक्स एच फाइव पे ओ एच रहेगा तो फिनॉल, दूसरा बन गया इथाइल अल्कोहल, तो एक अल्कोहल हो गया एक फिनॉल हो गया, बराबर। समझ लो नक्की खरं जाऊया का पुढे? चलिए तो इसी के साथ आगे चलेंगे। रिएक्शन विथ PCl5, देखते क्या होगा। C two H five O C two H five plus P C L five. ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए क्या बोलना चाह रहा हूं बेटा। इत-, इसको एक सी एल दे, इसको एक सी एल दे, क्लोरीन, तो एक C two H five C L, दूसरा भी C two H five C L, बराबर। अब बचा क्या? एक पी बचा, एक ओ बचा, तीन सी एल बचे, एक पी एक ओ तीन सी एल, पी ओ सी एल थ्री। धमाल खत्म, रिएक्शन खत्म, संपला। बघू एकदा परत, इधर सी टू एच फाइव था, इसको एक सी एल दिया, ये सी टू एच फाइव को एक सी एल दिया, C two H five C L, C two H five C L, इसको क्या बोलते हैं? इथाइल क्लोराइड, बरोबर, इथाइल क्लोराइड हो गया। अब क्या करेंगे, इधर पी इधर ओ, पी और ओ मिला किसके साथ? तीन सी एल के साथ, क्या बन गया? POCl3, प्रोडक्ट कंप्लीट, रिएक्शन संपला। इसके बाद आता है next reaction with H I, H I बोला तो हाइड्रोजन आयोडाइड, फिर से C two H five O C two H five, इसमें क्या डालेंगे? एच आई डालेंगे। देखने का अच्छे से, इतने पार्ट को एक एच दिया, ये बन गया अपना C two H five O H, ये वाला पार्ट बचा आई को दिया, ये बन गया C two H five I, तो ये हो गया बच्चा लोग इथाइल अल्कोहल, और ये हो गया बच्चा लोग इथाइल आयोडाइड। तो एक हो गया अपना इथाइल अल्कोहल, दूसरा हो गया अपना इथाइल आयोडाइड, दोनों रिएक्शन कंप्लीट, प्रोडक्ट कंप्लीट। समझा बच्चा लोग? Have you all understood this? Kindly raise your hand fast. जिन बच्चों को इतना समझ में आ गया जल्दी जल्दी हाथ उठाइए, लवकर लवकर, टपाटप टपाटप, फास्ट, टपाटप पण आला कोणीतरी। समजलं की? प्रेरणा लेट हो गई बेटा आज तू, कल मैंने बोला था, अनाउंस किया था जल्दी लेक्चर लेने का अपने को आज।
चलिए तो चलते हैं फिर आगे। सब बच्चों ने हाथ उठा दिया है, मतलब समझ में आ गया अपने बच्चों को, अपने प्यारे प्यारे बच्चों को। चलेंगे आगे, लेट अस मूव फर्दर। अब चल रहे हैं हम रिएक्शंस ऑफ एनिसोल। एनिसोल क्या होता है? एनिसोल होता है बेंजीन के ऊपर ईथर ग्रुप, मतलब अल्कोक्सी बेंजीन OCH3। ये भी ऑर्थोपैरा ग्रुप है, जैसे फिनॉल पड़ा है ना उसी तरह से। सबसे पहले इसका ब्रोमिनेशन कर रहा हूँ, मतलब इसमें कितना ब्रोमीन डालूंगा, दो मॉलिक्यूल डालूंगा, टोटल चार एटम हो गए in the presence of acetic acid. चलो अब तो हमारे बच्चे खुद जान चुके हैं, तो आंसर तो सामने सामने से आएगा। दो बार रिंग बनाएंगे एनिसोल का, चल दो रिंग बना दे पहले। दो रिंग बनाया किस लिए, एक ऑर्थो के लिए सर, एक पैरा के लिए। एक ऑर्थो पोजीशन से एच निकाल देंगे, एक पैरा से निकाल देंगे, एक ओ, एक एच यहाँ से आ गया, एक एच यहाँ से आ गया, दो एच को दो बी आर साथ में मिला दिया तो अपना क्या बन गया, दो एच बी आर बन गया। दो एच और दो बी आर हो गया, टू एच बी आर बन गया। अब दो बी आर चले गए, चार में से दो बचे ना, एक बी आर हम यहाँ छिटका देते हैं, एक हम यहाँ लगा देते हैं, ये बन जाता है अपना ओ ब्रोमो एनिसोल और ये बन जाता है अपना पी ब्रोमो एनिसोल। डन, सिंपल सा। सिमिलरली इसी के साथ साथ होता है, इसके लिए साथ ही साथ कर देता हूँ नाइट्रेशन। जैसे कि सर ने आपको ऑलरेडी बताया कि जैसे ब्रोमिनेशन में ब्रोमीन लिया जाता है, नाइट्रेशन में नाइट्रिक एसिड लिया जाता है in the presence of sulphuric acid, साथ में मिला करके उनको बोलते हैं नाइट्रेटिंग मिक्सचर। फिर से एच एन ओ थ्री कैसा लिखा जाता है, O H dash N O two. बताया है, भूलने का नहीं बेटा, पढ़ाने के बाद भूल जाएंगे तो पढ़ने का कोई वैल्यू रहेगा नहीं, भूला नहीं जाएगा, ये सब ध्यान देने का। फिर से रिंग किती बार, दोनदा, कितीदा, दोनदा। इकडनं काय घ्यायचं, एच घ्यायचं, इकडनं परत एक एच घ्यायचं, दोन एच झाले, दोन एच आणि दोन ओ एच एकत्र आला बन काय बनणार, टू एच टू. हे झालं आपला टू एच टू, बरोबर. आता काय राहिलं आपल्याकडे, एन ओ टू राहिला, बरोबर का. एक एन ओ टू इकडे टाक, एक एन ओ टू इकडे टाक, हे झालं आपला ओ नायट्रो एनिसोल आणि बाजूला आपला झाला पी नायट्रो एनिसोल. दोन प्रोडक्ट कंप्लीट झाले, ओ नाइट्रो एनिसोल आणि पी नाइट्रो एनिसोल. क्या सब बच्चों को इतना यहां तक रिएक्शन समझ में आया है? फटाफट आंसर दीजिए, यस और नो, यस और नो. Have everyone understood up till here? फटाफट, फास्ट फास्ट।
नोट्स भेज देंगे बेटा आपको, ग्रुप में भेजा है ना हेमंत भैया ने, वो ग्रुप में ज्वाइन हो जाओ तो नोट्स वगैरह सब मिल जाएगा, टेंशन नहीं है उसका बिल्कुल। Next and the last reactions of this topic, that is called as Friedel Craft reaction. Friedel Craft में पहले पढ़ेंगे अल्काइलेशन, इसमें हम यूज करते हैं अल्काइल हैलाइड्स। चल फिर से एनिसोल दो बार plus C H three B R दो बार in the presence of anhydrous A L C L three. चल ध्यान देना मेरी बात को, दो रिंग बना ले एनिसोल का, एक यहाँ पे बन गया, दूसरा यहाँ पे बन गया, एक के ऑर्थो से एच निकाल ले, एक के पैरा से एच निकाल ले, बराबर। दो एच आ गए, दो एच को दो बी आर दे दिया तो अपना बन गया टू एच बी आर, बचा गया सी एच थ्री, दो एच हो गए, दो बी आर के साथ दो एच बी आर गए, दो सी एच थ्री बचे, एक सी एच थ्री यहाँ अटैच करेंगे, दूसरा सी एच थ्री यहाँ अटैच करेंगे, ये बन गया टू मिथाइल एनिसोल, ये बन गया फोर मिथाइल एनिसोल। ये तुम्हारा ऑर्थो प्रोडक्ट, ये तुम्हारा पैरा प्रोडक्ट। सिमिलरली अगर अल्काइलेशन नहीं, तुम असाइलेशन कर रहे हो, तुमको असाइल क्लोराइड लेना पड़ेगा। बताता हूँ क्या होता है वो। दिन दिनता plus C H three C double bond O C L, this is called as acetyl chloride. दो बार लेने का, सी एल मैंने आगे रखा है क्योंकि उसको बाहर निकालना है अपने को, ठीक है। ये बन गया किसके साथ, anhydrous A L C L three के साथ। रिंग कितनी बार बनाए, दो बार, तो दो बार रिंग बना लीजिए। थोड़ा एडवांस वाला है वो, नया नया बेंजीन बनाया अभी, ठीक है, नहीं तो बोलोगे सर क्या बना है। चल अब यहाँ से एक बॉन्ड, यहाँ से एक बॉन्ड, दो एच और दो सी एल, क्या बनाते हैं, दो एच सी एल, तो दो बार एच सी एल बार। चल सी एल चला गया ना बाहर, इतना पार्ट बच गया, ये पार्ट को एक ऑर्थो पोजीशन दे दो, दूसरा एक पैरा पोजीशन दे दो। इस कंपाउंड को बोलते हैं एसिटोफिनोन। आई होप सबको पता होगा। ये जो रिंग है ना, ये रिंग, ये देख ग्रीन डब्बे में डाल रहा हूँ, ये रिंग है ना, ये रिंग, इसको एसिटोफिनोन बोलते हैं। और ये मिथॉक्सी ग्रुप है, तो ओ मिथॉक्सी एसिटोफिनोन, and P methoxy acetophenone. तो ये हो गया बेटा अपना फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन और acylation. I hope this is clear to everyone. क्या सभी बच्चों को, हमारे प्यारे प्यारे मित्रों को, हमारे छोटे छोटे बच्चों को ये समझ में आ गया? चेतन, अभ्यासाला लक्ष द्यायचं, गप्पा मारत नच नाही बसायचं, समजलं? आले उत्तर? फटाफट जरा तालियां गूंजने दो, तालियां बजती रहनी चाहिए। चैप्टर खत्म हो गया। चलो, जैसे कि बोला था चैप्टर के एंड में मिल जाएगा आपको इंपॉर्टेंट रिएक्शंस। तो सबसे पहले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, सबसे पहले तीनों के IUPAC names and structures. दूसरा प्रिपरेशन, वैसे तो अल्कोहल में सारे ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन स्पेसिफिक अगर पकड़ोगे तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो तो अपने को करना ही करना है। और दूसरा रिडक्शंस वाले जो है कार्बोनिल कंपाउंड के, वो ठीक है। तीसरा, जब रिएक्शंस ऑफ अल्कोहल पे आओगे तो रिएक्शन ऑफ अल्कोहल में, रिएक्शन ऑफ अल्कोहल में मुझे लगता नहीं इंपॉर्टेंट का ज़रूरत पड़ेगा क्योंकि वो सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक पर्टिकुलरली अगर पढ़ना है अच्छे से है तो वो है dehydrogenation, dehydration, that is nothing but elimination alpha beta वाला। किसके अंदर सेट्ज़ेफ रूल है वो अच्छे से पढ़ना, ठीक है। इसके अलावा विलियमसन सिंथेसिस, फिर फिनॉल पे आइए। फिनॉल के प्रिपरेशन में अगर जाओगे तो method from cumene very important, diazotization very important, जिसमें डायजोनियम सॉल्ट बन जाता है वो। तो ये दो, अच्छा ये तो ना मैं एकदम शॉर्ट में दे रहा हूँ, ऐसा मत बोलना सर इसी में से आएगा क्या, ये वो लोगों के लिए जिनको खाली पास होना है, तो ऐसा मत समझो कि ये पेपर दे रहे हैं सर बोर्ड का, ये दे रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो I hope कि सारे बच्चे मेहनत करके सभी पढ़ेंगे, लेकिन कुछ बच्चे जिनको बहुत डर लग रहा है वो ये सब तो कर ही लेना। उसके बाद रिएक्शंस ऑफ फिनॉल में अगर जाओगे तो जैसे कि मैंने बोला कोलबेस करना ही करना है, रीमर टीमन करना ही करना है, Oxidation of alcohol and phenol, oxidation alcohol का भी और फिनॉल का भी, दोनों करना है फिक्स। और ईथर तो छोटा सा पार्ट है, ईथर पूरा ही करिए। वैसे तो ये रफली कोई एस्टिमेटेड क्वेश्चन दिया है मैंने, बाकी सारे क्वेश्चन का भी दूंगा। बाकी एक बार जब ये ऑर्गेनिक पूरा हो जाएगा ना तो इसमें चारों चैप्टर मिला के एक बड़ा सा सेशन बनाऊंगा, बड़ा सा एक बनाऊंगा जिसमें सारे, और वो यहाँ पे नहीं दूंगा, वो आपको भेज दूंगा ग्रुप्स के अंदर, तो सब रिफर कर लेना, ठीक है। तो बेटा I hope this chapter was very amazing and interesting और आप सबको समझ में आया रहेगा, आप सब में बहुत कुछ सीख गए हो। तो यहाँ पे हमारे दो ऑर्गेनिक के और दो फिजिकल के चैप्टर खत्म हो गए। होपफुली नेक्स्ट लेक्चर में ना थर्मोडायनामिक्स शुरू कर देंगे हम लोग। थर्मोडायनामिक्स नाम ही बहुत डायनामिक है और चैप्टर तो उससे ज़्यादा डायनामिक है। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में। आई होप सबको लेक्चर में मज़ा आया। लेक्चर के बाद बताया ना इसको क्या बोलते हैं, thumbs up, taste the thunder, तो ये दबाने का फटाफट, और कमेंट में बताने का कुछ समझ में नहीं आ रहेगा, आया नहीं आया, कैसा लगा लेक्चर। वेट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के लिए। मंडे मिलता हूँ 1:30 sharp thermodynamics. See you all guys, have a great day, thank you.